हेलो दोस्तों, welcome to Seed IT solution YouTube channel. और आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के लिए कॉग्निजेंट की तरफ से आई दो कमाल के जो हायरिंग आई है इसके बारे में इन्फॉर्मेशन लेके आया हूँ, जो कि कॉग्निजेंट के ऑफिशियल पेजेस में अवेलेबल है। सुपर सेट पे हायरिंग हमें देखने के लिए मिल रही है दोस्तों, और इसके लिए मैं आपको बता दूं 22, 23, 24 बैच के स्टूडेंट जो होंगे वो एलिजिबल होने वाले हैं। मैं आपको बता दूं एक नहीं बल्कि यहाँ पे दो हायरिंग हमें देखने के लिए मिल रही है और इसके बारे में डिटेल में इसमें बात होगी। वीडियो पसंद आएगी वीडियो को लाइक करिएगा। हमारे व्हाट्सअप ग्रुप, टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ने के लिए लिंक डिस्क्रिप्शन पे आपको मिल जाएंगे, जहां पे आपको ऐसे अपडेट हमेशा मिलते रहते हैं। ज्वाइन कर लीजिएगा ताकि आपसे इस तरह की अपडेट कभी भी मिस ना हो दोस्तों। तो चलिए पहले मैं आपको इन अपडेट्स के बारे में बताता हूँ और इसके बाद एक वीडियो बनाऊंगा जिसमें मैं आप लोगों को कैसे अप्लाई करना होगा और क्या-क्या इसमें राउंड होगा वो सारा चीज़ मैं बता रहा हूँ। तो कॉग्निजेंट की जो ऑफिशियल हायरिंग आई है दोस्तों सुपर सेट पे, मैं आपको बता दूं दो यहाँ पे रोल देखने के लिए मिल रहा है। पहला देख सकते हैं digital workplace service off campus graduate trainee role का एक है, और एक है दोस्तों आप देख सकते हैं Genc Pwd hiring. यहाँ पे ये दो हायरिंग देखने के लिए मिल रही है। वन बाय वन बात स्टार्ट करते हैं। पहली जो यहाँ पे अपॉर्चुनिटी है Graduate Trainee की, ये ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री बैच के लिए है। वहीं पे जो Pwd hiring है ये ट्वेंटी फोर बैच के लिए है और ये दोनों ही वर्क फ्रॉम ऑफिस होने वाली है। बात कर लेते हैं Graduate Trainee रोल के लिए, तो इसमें बैंगलोर लोकेशन पे, चेन्नई लोकेशन पर और कोलकाता लोकेशन पे हायरिंग चल रही है। यहाँ पे दोस्तों मैं आपको बता दूं अप्लाई करने की लास्ट डेट होगी 20 जुलाई, इसके पहले आपको अप्लाई कर देना है। और यहाँ पे जो जॉब फंक्शनलिटीज होने वाली है वो होने वाला है दोस्तों टेक्निकल सपोर्ट का और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी से रिलेटेड। जो पैकेज यहाँ पे आपको पर एनम ऑफर किया जा रहा है वो है 2.5 एलपीए का। Graduate Trainee रोल के लिए मैं आपको बता दूं कोई भी थ्री ईयर के ग्रेजुएट प्रोग्राम वाले एलिजिबल होने वाले हैं। बात किया जाए तो बीएससी, बीसीए, बीबीए ये सारे स्टूडेंट इसमें अप्लाई कर सकते हैं जो कि तीन ईयर प्रोग्राम पे इनरोल हैं। बी बी टेक वाले स्टूडेंट इसमें अप्लाई करने के लिए एलिजिबल नहीं होंगे। ऐसा IT service desk आपका काम क्या होगा बेसिकली दोस्तों, आप लोगों को सपोर्ट का यहाँ पे काम करना होगा। और लोकेशन आप देख सकते हैं अलग अलग लोकेशन यहाँ पे ऑफर की जा रही है। एलिजिबिलिटी को मैं एक बार क्लियर कर दूं और इसके बाद मैं पीडब्ल्यूसी हायरिंग पे चलता हूँ। तो यहाँ पे 22 एंड 23 बैच के जो थ्री इयर्स के ग्रेजुएट हैं वो इस पर अप्लाई कर सकते हैं। 50% क्राइटेरिया होना चाहिए टेंथ, ट्वेल्थ और ग्रेजुएशन में, और डिप्लोमा किया है तो उसमें 50% होना चाहिए। और इसमें आपको मैं बता दूं दोस्तों कि आपका work location, shift timing flexible होगा, मतलब आपको है ना यहाँ पे कभी डे और कभी नाइट शिफ्ट करने के लिए बोला जा सकता है। और आपको दोस्तों पैन कार्ड अवेलेबल आपके पास होना चाहिए। ये स्किल सेट्स यहाँ पे सारी चीज़ें बोली गई है। और यहाँ पे मैं बता दूँ कि 2.5 का यहाँ पे पैकेज ऑफर ये कर रहे हैं। नाइट शिफ्ट अलाउंसेस भी आपको अलग से इसमें पे किया जाएगा और कैब फैसिलिटी भी यहाँ पे आपको पेड की जाएगी और टाइमली रिवॉर्ड्स भी आपको यहाँ पे अलग से टॉप परफॉर्मेंस को दिए जाने वाले हैं। अप्लाई करने के लिए लिंक डिस्क्रिप्शन पे आपको मिल जाएगा, जिस पे आप आके ऑफिशियली सुपर सेट पे अप्लाई कर सकते हैं। वहीं पे दूसरी हायरिंग हमें देखने के लिए मिल रही है Genc Pwd Hiring PWD hiring यहाँ पे चल रही है दोस्तों। तो यहाँ पे जो डिसेबल लोग हैं उनके लिए ये हायरिंग है, फिजिकल डिसेबल लोगों के लिए ये हायरिंग है दोस्तों, मैं आपको बता दूं। और यहाँ पे अप्लाई करने की लास्ट डेट जो है वो है 16 जुलाई। जी हाँ दोस्तों, काफ़ी कम ही टाइम बाकी है। तो मैं चाहूँगा कि अगर आप किसी PWD कैंडिडेट को जानते हैं तो उनके साथ ज़रूर शेयर कर दीजिएगा, उनकी काफ़ी ज़्यादा मदद हो जाएगी। तो यहाँ पर बता दूँ, ये है दोस्तों पर्सन विद डिसेबिलिटी की हायरिंग। और यहाँ पर जो स्किल सेट्स मांगी गई है वो और जो एलिजिबिलिटी मांगी गई है वो मैं आपको यहाँ पे क्लियर कर देता हूँ। तो B B Tech, M E, M Tech, M C M S C या फिर एम एस के जो स्टूडेंट हैं, है ना, जिनके पास प्रूफ ऑफ डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट होना कंपलसरी है, वो इसमें एलिजिबल हो पाएंगे। 23 24 बैच वाले स्टूडेंट इसमें एलिजिबल कर सकते हैं। और यहाँ पे मैं आपको बता दूं दोस्तों कि एकेडमिक्स में 50% क्राइटेरिया मांगा गया है। और यहाँ पे ये भी आप देख सकते हैं कि आपके पास प्रूफ ऑफ डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट का होना कंपलसरी होगा इसमें। और इसमें दोस्तों मैं आपको ये भी बता दूं कि आप जैसे रिज्यूमे बनाएंगे वो सारा चीज़ इस पर लिखा गया है। पैन कार्ड है ना, अगर आपके पास अवेलेबल नहीं है तो क्या आपको चीज़ें करनी होगी, ये सारा चीज़ इसमें है ना मेंशन कर दिया गया है। तो मैं चाहूँगा दोस्तों कि आप इसके बारे में इन्फॉर्मेशन ज़रूर दे दें। अगर आप किसी ऐसे कैंडिडेट को जानते हैं तो उसकी काफ़ी मदद यहाँ से हो जाने वाली है। चेन्नई लोकेशन पर वर्क फ्रॉम होम ऑफिस के उनके लिए काम होने वाला है। HTML प्रोग्राम और उस कॉन्सेप्ट को उन्हें नॉलेज होना ज़रूरी है। अगर इंटरेस्टेड है, लिंक डिस्क्रिप्शन पर मैं दे दूंगा। इसमें जो पैकेज सामने निकल के आ रहा है वो होने वाला है दोस्तों 4.1 LPA का, काफ़ी अच्छा पैकेज ऑफर कर रही है। और रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करने के आपको डिटेल्स को फिल कर देना है। अगर आप इनके लिए अपॉर्चुनिटी के लिए इंटरेस्टेड हैं और इस तरह की और भी अपॉर्चुनिटी जाना चाहते हैं तो मैं चाहूँगा कि आप वीडियो को लाइक के साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, अपने दोस्तों को इसके बारे में बता दीजिए। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। थैंक यू सो मच दोस्तों।